समाजवादी पार्टी में विख्राव और अखिलेश यादद वारा नकाले जाने के बाद अमर से इस इस्थदी में नहीं थे कि जयाप्रदा को टिकट दिला सकें लिहाजा भाजपा से टिकट दिला दिया वैसे 2014 की मोदी लहर में उन्होंने राश्ट्री लोगदल के बैनर तले बिजनोर से चुनाव रड़ा था और करारी हार का सामना किया था अब फिर रामपूर के सियासी मैदान में जयाप्रदा का मुकाबला हो रहा है आए दिन विवादित बयान देने वाले आजम खान से इन सारे मामले में बड़ा पेच यह है कि जयाप्रदा को रामपूर के भाजपाई किस तरह स्विकार कर पाएंगे और वे इनके लिए काम कैसे कर सकेंगे जिनका दशकों से खुला विरोध करते रहे हों इसके अलावा इस सीट ने 11 भाल लोगसभा में मुसलिम नुमाइंदों को भेजा है जिनमें स्वतंतता संग्राम सलानी मौलाना अबुल कलाम आजात से लेकर भाजपा के दिगज मुकतार अबास नकवी शुमार हैं जाहिर है कि इस सीट अल्प संख्यक बहूल है सपाबसपा गठबंदन कॉंग्रिस का अलग से चुनाव लड़ना वो पार्टी का आंतरिक बिखराओ भी चुनाव की नतीजों को प्रभावित करेगा इसके अलावा समाजवादियों के बीच अमर सिह का अपना नेटवर्ग भी असर डाले बगेर नहीं रहेगा कॉंग्रिस ने भी इस बार यहां से नूर बानों का टिकट काट कर पूर विधा संजे कपूर को टिकट दिया है